सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले कि 8 सितंबर यानी कि बृहस्पतिवार को वीकली एक्सपायरी वाले दिन निफ्टी बैंकनिफ्टी किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर आप प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हो, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को दोस्तों अंत तक देखना ताकि आपको कुछ नया सीखने को मिले, क्योंकि खाली हम एनालिसिस नहीं करते हैं, मैं आपको एनालिसिस करना सिखाता हूँ। कुछ पॉइंट मैं आपको ऐसे बताता हूँ जिनका उपयोग करके आप कुछ दिन प्रैक्टिस करके आने वाले दिनों में खुद के दम पर नेक्स्ट डे की निफ्टी बैंकनिफ्टी के एनालिसिस कर सकते हो और ट्रेडिंग कर सकते हो। तो इसलिए दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना है, एक एक पॉइंट को नोट किया करो ताकि आप खुद के दम पर एनालिसिस करना शुरू कर दो और लेवल को मार्क किया करो ताकि हम एक्सपायरी वाले दिन या फिर नेक्स्ट डे एक प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, ट्रेडिंग व्यू की एप्लीकेशन है और 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसा कि हमने आज प्लान किया था कि अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होगी तो तुरंत रिकवरी कर सकती है और रिकवरी किया भी। और ये करने के बाद मैंने आपको क्या बोला था कि आज शाम की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने ये क्यों बोला है कि रिकवरी करेगी। ठीक है दोस्तों, अब देखिए बैंक निफ्टी की ओपनिंग कहाँ पे थी, अगर आप ध्यान से देखोगे 15 मिनट के टाइम फ्रेम में तो बैंक निफ्टी की ओपनिंग थी दोस्तों मूविंग एवरेज के 200 दिन के जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर। और जब भी बहुत दिनों बाद, यानी कि देखो लास्ट टाइम यहाँ पे मूविंग एवरेज को टच किया था, मतलब थोड़ा सा ऊपर ही, और ये भाग गई थी, यानी कि बहुत दिनों का गैप हो चुका था मूविंग एवरेज को टच किए, तो हाई चांस थे इसको टच करके मार्केट रिकवरी कर सकती है। और अगर आप निफ्टी का देखो तो निफ्टी भी दोस्तों एक दिन के टाइम फ्रेम में देखोगे तो 20 दिन की मूविंग एवरेज के आसपास निफ्टी ने जो ओपनिंग प्राइस था गैप डाउन ओपन हो गई, यहाँ पे ओपनिंग दिया और तुरंत रिकवरी मार गई। यही रीजन था दोस्तों रिकवरी करने का, जो पहला चीज मैंने आपको बताया था कि आज मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। और बहुत सारे लोगों के दोस्तों क्वेश्चन आते हैं मेरे पास कि सर जो आप ये मूविंग एवरेज लगा के बैठे हो ये कौन कौन सी मूविंग एवरेज एक बार बता दीजिए। देखिए आप भी अपने चार्ट में लगा सकते हो, इनका कैसे उपयोग करना है, इनके ऊपर कैसे ट्रेड कर सकते हैं, उसके ऊपर मैं आप बोलोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा। बहुत ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है दोस्तों, ये भी मैं आपको सिखा दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो ये आपको पतली सी मूविंग एवरेज दिख रही है दोस्तों, ये है 20 दिन की मूविंग एवरेज, ठीक है। जो आपको ब्लू कलर में दिख रही है थोड़ी सी मोटी, ये है 50 दिन की मूविंग एवरेज। और जो आपको ये डार्क ब्लैक कलर में दिख रही है ये है दोस्तों 200 दिन की मूविंग एवरेज, जो कि आप अपने चार्ट में लगा सकते हो। जब भी इनके आसपास मार्केट आती है तो मार्केट एक दम से रिकवरी करती है। और ऊपर की साइड अगर जैसे मान लीजिए ऊपर की साइड मूविंग एवरेज है, इसको टच करके तो नीचे आ सकती है, नीचे मूविंग एवरेज तो इसको टच करके ऊपर जा सकती है। वो टाइम फ्रेम के ऊपर अलग अलग बातें हैं, इस वीडियो में थोड़ा सा लंबा हो जाएगा तो मैं आप बोलोगे तो वीडियो बना दूंगा इसके ऊपर। बाकी आप देख सकते हो जब भी मूविंग एवरेज को मार्केट ने टच किया है उसी टाइम ज़बरदस्त रिकवरी आई है। यहाँ पे क्यों टूटा है उस वो दोस्तों एक बहुत बड़ा रीजन है और ब्रीफली जब समझाऊंगा तभी आपको समझ में आएगा। ऐसे प्लान ऐसे ये क्यों टूटा इसको भी आप देख सकते हो कि अब मूविंग एवरेज टूटने वाली है। वो एक स्ट्रेटजी है जो कि मैं आपको आने वाली वीडियो में सिखाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं कि कल क्या हो सकता है एक्सपायरी वाले दिन। बहुत अच्छा मोमेंटम दोस्तों हमको कल देखने को मिल सकता है मार्केट में। रीजन क्या है, आज मार्केट सारा दिन साइडवेज रही। भले ही मार्केट आज सारा दिन साइडवेज रही, लेकिन हमने एक अच्छा प्रॉफिट लिया है बैंक निफ्टी के कॉल ऑप्शन में, क्योंकि रिकवरी के हम प्लान करके बैठे थे और साइडवेज का भी हमने प्लान किया था।
लेकिन हमने अच्छा प्रॉफिट लिया है बैंक निफ्टी की कॉल में। और जब मार्केट साइडवेज होती है दोस्तों, खासकर एक्सपायरी से पहले, तो अगले दिन एक अच्छा मोमेंटम मिलता है मार्केट में, हाई चांस रहते हैं एक अच्छा मोमेंटम मिलने के। और दोस्तों बिल्कुल सिंपल सी एनालिसिस रहेगी, प्लान कैसे करना है सिंपल सा पहले मैं वो बता देता हूँ, बाकी बातें हम बाद में करेंगे। देखिए आपको बस एक बॉक्स बना लेना जहां पे आज मार्केट ने, जहां पे आज मार्केट घूमी है। मान लीजिए ब-, ब-, बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है इस किसी रेंज के आसपास, इस किसी रेंज के आसपास फ्लैट ओपन हुई, पन उनतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर निकलते ही फ्लैट ओपन हुई, उनतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर निकली, हल्का सा प्राइस एक्शन बनाए या फिर यहाँ पे टाइम स्पेंड करके फिर ब्रेकआउट देते हैं उनतालीस हज़ार पाँच सौ पचास का, तो हम क्या करेंगे, कॉल साइड जाएंगे, पचास साठ पॉइंट का सत्तर पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और वन इस टू टू आपका टारगेट हो जाएगा, हम कॉल साइड बैठ जाएंगे। अब मान लीजिए दोस्तों ये दो सौ दिन की मूविंग एवरेज कहाँ पे है, उनतालीस हज़ार तीन सौ सत्तर पे है, और आज का लो कहाँ पे है, उनतालीस हज़ार, जो मेन लो है, यहाँ से तो तुरंत रिकवरी कर गई थी तो इसको लो नहीं मानेंगे दोस्तों। जो मेन लो है जहाँ पे मार्केट ने टाइम स्पेंड किया है फिर सपोर्ट लिया है, वो कौन सा है दोस्तों, वो है उनतालीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास। तो हम पुट साइड भी तभी जाएंगे जब बैंक निफ्टी उनतालीस हज़ार तीन सौ पचास के नीचे निकलेगी। मान लीजिए फ्लैट, मान लीजिए बैंक निफ्टी ओपन होती है और इस मूविंग एवरेज को नीचे की साइड ब्रेक करती है, यानी कि उनतालीस हज़ार तीन सौ पचास के लेवल को नीचे की साइड ब्रेक करती है, टाइम स्पेंड करके ब्रेक, ब्रेक डाउन दे या फिर डायरेक्ट ब्रेक डाउन देती है, तो आपको थोड़ा सा प्राइस एक्शन बनने का इंतजार करना पड़ेगा। हम पुट साइड बैठेंगे, पचास साठ पॉइंट का एसएल डालेंगे और वन इस टू टू आपका पुट साइड टारगेट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों गैप अप और गैप डाउन वाली सिचुएशन में हम क्या करेंगे वो एक बार आप ध्यान से सुन लीजिए। उसके लिए दोस्तों आपको थोड़ा सा चार्ट को मैं, अ, थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूं तो आपको अच्छे से अच्छे से समझ में आएगा। देखिए दोस्तों, अगर बैंक निफ्टी जो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट जो पुट राइटर बैठे हैं वो बैठे हैं उनतालीस हज़ार की रेंज में, यानी कि ये वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है उनतालीस हज़ार का जो लेवल है। अगर गड़ा, बड़ा गैप डाउन ओपन हो गई दो सौ के आसपास या उनतालीस हज़ार सौ के आसपास अगर गैप डाउन ओपन होती है तो थोड़ा सा इंतजार करना, यहाँ तक आने देना मार्केट को, ठीक है, यहाँ तक आने देना। अगर इतना बड़ा गैप डाउन ओपन होता है और उनतालीस हज़ार के आसपास जब भी आपको एक बुलिश कैंडल दिखाई दे इस टाइप की, पंद्रह मिनट की, पाँच मिनट की, और दूसरी कैंडल जैसे ही इसको ब्रेक करती है ऊपर की साइड या फिर टाइम स्पेंड करके या फिर ब्रेकआउट दे के और हल्का सा प्राइस एक्शन बनाती है, तो हम तुरंत कॉल साइड जाएंगे। पचास साठ पॉइंट का हम एसएल डालेंगे, उनतालीस हज़ार यानी कि अड़तीस हज़ार नौ सौ पचास का हम स्टॉप लॉस डालेंगे और सौ डेढ़ सौ पॉइंट का आपका कॉल साइड टारगेट हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ याद रखना, अगर हल्का गैप डाउन ओपन हुआ दोस्तों फिर आप कैसे हैंडल कर सकते हो वो भी मैं बता देता हूँ। मान लीजिए दो सौ दिन की मूविंग एवरेज के आसपास यहाँ पे इस एरिया में अगर गैप डाउन ओपन होती है तो हम क्या करेंगे, पंद्रह से तीस मिनट का वेट करेंगे। एक नेगेटिव कैंडल बनने दीजिए, नेगेटिव कैंडल बनने के बाद जो दूसरी कैंडल इसके लो को क्रॉस करेगी, नीचे की साइड ब्रेक करेगी और हल्का सा प्राइस एक्शन बनाएगी, हम क्या करेंगे, पुट साइड एंट्री बनाएंगे, ठीक है।
यानी कि आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा दोस्तों वो रहेगा जो ये 200 दिन की जो मूविंग एवरेज है, आपको 200 दिन की मूविंग एवरेज दिख रही होगी, ये जो 200 दिन की मूविंग एवरेज इसके ऊपर हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है। ये हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं रहेगा। और वन is to to आपका पुट साइड टारगेट हो जाएगा जब तक बैंक निफ्टी 200 दिन की मूविंग एवरेज के नीचे है। ये मूविंग एवरेज मान लीजिए, और यहाँ पे ओपन हुई गैप डाउन, एक नेगेटिव कैंडल बनाई, फिर दूसरी या तीसरी कैंडल इसको नीचे की साइड ब्रेक कर रही है, तो हम क्या करेंगे, पुट साइड जाएंगे। टारगेट आपका सीधा उनतालीस हज़ार सौ और उनतालीस हज़ार का रहने वाला है, ठीक है। तो गैप डाउन की सिचुएशन में हम ये करेंगे, और गैप अप की सिचुएशन में हम क्या करेंगे भाई, देखिए ये एक ऐसा लेवल है दोस्तों, ये लेवल है उनतालीस हज़ार छः सौ का। ये एक ऐसा लेवल है जो एक रेसिस्टेंस का काम करेगा अगर इसके नीचे ओपन होती है तो मार्केट। लेकिन अगर इसके ऊपर ओपन हो जाए मार्केट, इसके ऊपर ओपन हो जाती है, सीधा गैप अप ओपन हो जाती है, तो बिल्कुल हम कॉल साइड प्लान करेंगे। यानी कि यहाँ पे एक बुलिश कैंडल बनी, उनतालीस हज़ार छः सौ के आसपास मार्केट गैप अप ओपन हुई और एक ऐसी बुलिश टाइप की कैंडल बन जाती है, और जैसे ही दूसरी या तीसरी कैंडल इसको दिन का हाई ब्रेक करती है, हम 50-60 पॉइंट का एसएल डाल के वन टू आपका टारगेट हो जाएगा, हम कॉल साइड जाएंगे। पहला टारगेट दोस्तों आपका ये रहने वाला है, यानी कि उनतालीस हज़ार आठ सौ पचास का आपका पहला टारगेट होने वाला है। एक चीज़ दोस्तों याद रखना, जब भी बैंक निफ्टी अगर आपको कल किसी भी समय अगर बैंक निफ्टी इस रेंज में मिल जाए उनतालीस हज़ार नौ सौ से लेके उनतालीस हज़ार चार सौ के बीच में, अगर इस, इस रेंज में आपको बैंक निफ्टी मिलती है और इस रेंज में जाने के बाद एक हल्की सी नेगेटिव कैंडल बना देती है इस टाइप की, 15 मिनट की या फिर 5 मिनट की, और दूसरी कैंडल जो बनेगी वो इसका अगर लो ब्रेक करती है तो बिल्कुल बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपको पुट साइड मिल सकती है। ये चीज़ आप याद रखना, चाहे वो गैप ओपन होके यहाँ तक जाए या फिर यहाँ पे डायरेक्ट इतना बड़ा गैप ओपन होके नेगेटिव कैंडल बनाए। इस, ये क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, मैंने आपको कल भी बताया था इस रेंज पे इतने सारे कॉल राइटर बैठे वो नहीं जाने देंगे मार्केट को ऊपर। और अगर इसके ऊपर निकल जाती है और यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बन जाती है चालीस हज़ार के ऊपर मार्केट 15 मिनट या 5 मिनट का कैंडल क्लोज कर देती है, तो फिर आपको सीधा कॉल साइड बैठना है, फिर आपको सीधे टारगेट मिलेंगे चालीस हज़ार पाँच सौ, चालीस हज़ार सात सौ के, छह सौ सत्तर का टारगेट हमारा पहला है अगर चालीस हज़ार के ऊपर एक कैंडल की क्लोजिंग हो जाती है तो। अगर बड़ा गैप डाउन गैप ओपन हो गया तो हम नेगेटिव कैंडल के साथ हम दूसरी ब्रेकिंग कैंडल पे हम पुट साइड प्लान करेंगे। लेकिन अगर उनतालीस हज़ार छः सौ से ऊपर गैप डाउन गैप ओपन होता है और एक पॉजिटिव कैंडल बनती है पंद्रह मिनट की और दिन का हाई ब्रेक होता है, तो हम क्या करेंगे, हम कॉल साइड जाएंगे। ये दोस्तों आप सारे पॉइंट एक बार मार्क कर लेना, यानी कि इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप यहां से ब्रेकआउट ब्रेकआउट देने के बाद उनतालीस हज़ार पाँच सौ पचास के ऊपर ब्रेकआउट के बाद अगर आप फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद टाइम स्पेंड किया और उनतालीस हज़ार पाँच सौ पचास का लेवल अगर ब्रेक करती है फिर आपको एक रैली देखने को मिल सकती है। लेकिन अच्छी रैली आपको तभी देखने को मिलेगी जब उनतालीस हज़ार के ऊपर बैंक निफ्टी निकल के क्लोजिंग देती है एक पाँच या पंद्रह मिनट की कैंडल को। तो गैप अप का हो गया, गैप डाउन का हो गया और फ्लैट ओपन का हमारा प्लानिंग हो गया। एक चीज़ दोस्तों याद रखना, अच्छा मोमेंटम कल आपको बैंक निफ्टी दे सकती है, यानी कि निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों आपको एक अच्छा मोमेंटम दे सकती है। एक चीज़ दोस्तों आप याद रखना, उनतालीस हज़ार नौ सौ से चालीस हज़ार के बीच में अगर कोई नेगेटिव कैंडल बने तो हमको पुट साइड जाना है। उनतालीस हज़ार के आसपास अगर कोई पॉजिटिव कैंडल बने इस टाइप की तो हमको कहाँ पे जाना है, कॉल साइड जाना है। ये दो बात दोस्तों याद रखना, और हाई चांस है ये हो सकता है कल। एक बात याद रखनी, हाई चांस है ये हो सकता है, क्योंकि हो सकता है बड़ा गैप ओपन हो जाए, या फिर यहाँ पे ओपन हो गया यहाँ पे जाए और नेगेटिव कैंडल बनाए, यहाँ पे गैप डाउन ओपन हो और यहाँ तक जाए और फिर एक पॉजिटिव कैंडल बनाए। हाई चांस है दोस्तों उनतालीस हज़ार के आसपास रिकवरी आएगी और चालीस हज़ार के आसपास डाउन साइड मार्केट आ सकती है। इस चीज़ को आप नोट कर लेना। बाकी हमने आज प्लान किया था दोस्तों साइडवेज मार्केट का, एक बार मैं टेलीग्राम पे आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए आज का नौ बज के पाँच मिनट का मैंने आपको व्यू दिया था। आज market heavy gap down open हो सकते हैं, हो सकता है मार्केट ओपन होते ही रिकवरी दिखा दे, उसके बाद दोबारा नीचे जाए, लेकिन इसलिए इसलिए खुलते ही ट्रेडिंग मत करना, सोचना सेटल होने देना मार्केट को। लेकिन आज मार्केट सारा दिन सेटल ही होती रही। अब जो रिकवरी का हम प्लान किए थे सुबह सुबह, उसी के हिसाब से हम आज पेपर ट्रेड में कॉल साइड बैठ गए, ठीक है, क्योंकि आज हाई चांस है कि मार्केट दिन में ज़्यादातर समय साइडवेज रह सकती है। ये दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया था, लेकिन हमें वीडियो में बताए लेवल के बाद ही पॉजिटिव होना है। इससे पहले हम पिछले तीन दिन से प्रॉफिट बुकिंग की प्लानिंग कर रहे हैं, इसलिए इंतजार करें, सही समय मिले तो ट्रेड करने, वरना इग्नोर करें। तो कुछ लोगों ने आज ट्रेड किया होगा और कुछ लोगों ने आज इग्नोर भी किया होगा, क्योंकि आज मार्केट बहुत देर तक साइडवेज रही थी और ये हमने पहले ही प्लान कर लिया था। तो दोस्तों अगर आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो आपको ऐसे ही व्यूज़ मिलते रहेंगे। फिर हमने उनतालीस हज़ार छः सौ के कॉल ऑप्शन में पेपर ट्रेड किया और बहुत अच्छा हमको प्रॉफिट देखने को मिला। पचास साठ पॉइंट हमको आराम से साठ सत्तर पॉइंट इसमें देखने को मिले। फिर एक नौकरी की हमने स्टडी ली थी, उसमें भी हमको दस पंद्रह पॉइंट आराम से देखने को मिले। और सी डी एस एल की तो दोस्तों पूछो ही मत, कितने दिन पहले आपको मतलब चार पाँच दिन पहले ही बोला था जब बारह सौ पैंसठ पे था तो कि हाँ एक बुर्ज खलीफा कैंडल बना सकता है। और ये देखिए मैंने बोल रखा है, ए, ए, एक मिनट रुकिए, कहाँ गया ये, ये देखिए सी डी एस एल पर भी नज़र बना के रखिए, खेला हो सकता है, बुर्ज खलीफा कैंडल बन सकते है और बिल्कुल बनी है भाई। तो आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो दोस्तों। टेलीग्राम पे फॉलो करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा ओरिजिनल चैनल का, कमेंट में पिन कर दूंगा ओरिजिनल चैनल का लिंक। और एक चीज़ याद रखना दोस्तों, मेरी वीडियो के नीचे वो जो आप कमेंट करते हो उसके नीचे कोई फ्रॉड बंदा है जो कि अपना नंबर दे के बोल रहा है कि व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, ऐसा मैं कोई भी कमेंट नहीं करता हूँ। मेरे नाम से किसी को पैसे मत देना, मेरा कोई पेड ग्रुप नहीं है, मेरा कोई प्राइम ग्रुप नहीं है जिस पे मैं कॉल टिप्स वगैरह बेचता हूँ, मैं कभी नहीं। सौ परसेंट फ्री आपको चैनल मिलेगा। सबसे बढ़िया बात है सब्सक्राइबर देख लीजिए, इससे ज़्यादा सब्सक्राइबर भी मिल जाएंगे आपको फ्रॉड चैनल के, लेकिन वो बोट सब्सक्राइबर है, उनकी पोस्ट पर आपको देखिए इतने इतने व्यूज़ नहीं मिलेंगे, तीस तीस बत्तीस बत्तीस पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस हज़ार व्यूज़ नहीं मिलेंगे, क्योंकि उनके बोट सब्सक्राइबर है। वरना इस लोगों से इस नाम से आपको पंद्रह बीस फ्रॉड चैनल मिलेंगे, उनको ज्वाइन मत कर लेना, ओरिजिनल चैनल को देख लीजिए एक बार और इन्हीं चैनल को ज्वाइन करना है, ठीक है। तो आप मुझे टेलीग्राम पर मार्केट जब लाइव चलती है तो मैं अपडेट देता रहता हूं कि भाई मार्केट अब लाइव चल रही है और ये ये मार्केट में हो सकता है, पीसीआर डाटा वगैरह सब कुछ मैं आपको बताता रहता हूं। तो आप मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला। एक चीज़ वो आपको बता दूं दोस्तों, टिप्स एडवाइस के लिए रिक्वेस्ट है, मत फॉलो करना भाई, केवल सीखने के पर्पज से ही मुझे यहाँ टेलीग्राम पे फॉलो करना। मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ, डिस्क्लेमर दे देता हूँ। जो मैं सिखा रहा हूँ केवल एजुकेशन पर्पज के लिए सिखा रहा हूँ, ठीक है। और अगर आप शेयर मार्केट दोस्तों काफ़ी रिस्की है, अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा करने के बाद ही ट्रेडिंग करने का सोचें, ठीक है। किसी की कॉल टिप्स पर मत जाएं, केवल एजुकेशन पर्पज के लिए ही मेरे व्यू को लें, मैं कोई कॉल टिप्स नहीं दे रहा हूं यहाँ पे। चलिए निफ्टी को देख लेते हैं। निफ्टी में एक बहुत बढ़िया ट्रेड दोस्तों आपको मिला होगा, जैसा कि हमने प्लान किया था कि अगर जैसे ही मार्केट गैप डाउन ओपन होती है तो हम एक पंद्रह मिनट की कैंडल को मार्क करेंगे, जब मार्केट ऊपर जाएगी तो एक प्राइस एक्शन जैसे ही बनेगा, इसके ऊपर निकलेगी तो हम कॉल साइड जाएंगे और अच्छा खासा प्रॉफिट मिला भी होगा निफ्टी में बहुत सारे लोगों को। अब आगे क्या प्लानिंग हो सकती है दोस्तों, निफ्टी में आप देखोगे तो थोड़ी सी मजबूती दिख रही है, जो प्राइस एक्शन है दोस्तों निफ्टी का वो ऊपर की साइड बिल्ड होता हुआ दिख रहा है। तो हम इसको प्लान कैसे करेंगे, मान लीजिए फ्लैट ओपन होती है निफ्टी, इस किसी रेंज में फ्लैट ओपन होती है और ये सत्रह हज़ार छः सौ पचास के लेवल को अगर ब्रेक करती है, फ्लैट ओपन हो गई और हल्का सा प्राइस एक्शन बनाती है या फिर टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट देती है, चालीस पचास पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन इस टू आपका कॉल साइड टारगेट हो जाएगा, ठीक है। पुट साइड दोस्तों कब जाएंगे, पुट साइड जब ये दो सौ दिन की जो मूविंग एवरेज है सत्रह हज़ार छः सौ के नीचे, जब निफ्टी सत्रह हज़ार छः सौ के नीचे कैंडल क्लोज कर दे या प्राइस एक्शन इस साइड बना दे फ्लैट ओपन होके, या फिर यहाँ पे टाइम स्पेंड करके और सत्रह हज़ार छः सौ के लेवल को अगर ब्रेक करती है तो बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। हम पुट साइड बैठेंगे। पहला टारगेट दोस्तों आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस का, पाँच सौ चालीस का देखने को मिल सकता है। थोड़ा सा निफ्टी में जल्दी प्रॉफिट बुक करना, क्योंकि हर सौ पॉइंट पे दोस्तों निफ्टी के अंदर वो क्या बोलते हैं रेसिस्टेंस है, ठीक है, सप्लाई एरिया है। अब मान लीजिए दोस्तों निफ्टी में अगर आप इस रेंज से ऊपर, अगर इस ब्रेकआउट से ऊपर अगर कॉल लेते हो तो आपका पहला टारगेट सत्रह हज़ार सात सौ का रहने वाला है और सत्रह हज़ार सात सौ के आसपास गैप ओपन होती है सीधा, मान लीजिए इस किसी रेंज में गैप ओपन हुई सीधा तो और यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल बन गई सत्रह सात सौ, बिल्कुल हाई चांस है। निफ्टी अगर सत्रह सात सौ पे ऊपर के आसपास जाती है और नेगेटिव कैंडल बनाती है और फिर दूसरी कैंडल उसको ब्रेक करती है दिन में पंद्रह मिनट की कोई कैंडल इसको ब्रेक करती है तो हम बीस तीस पॉइंट का इसका हाई हम एसएल डालेंगे और वन इस टू टू आपका टारगेट हो जाएगा। पहला टारगेट आपका सत्रह छः सौ का वापस निफ्टी आ सकती है। अगर बैंक निफ्टी सीधा गैप अप ओपन होकर एक बुलिश कैंडल इस टाइप की बना देती है जैसे आज बनाई है, गैप अप ओपन हुई, तो हम उस कैंडल को मार्क करेंगे दोनों साइड और टाइम स्पेंड करके अगर ब्रेकआउट देती है दिन के हाई को या फिर ब्रेकआउट डायरेक्ट दे के प्राइस एक्शन बनाती है तो हमारा पहला टारगेट जो होगा वो सत्रह आठ सौ का हो जाएगा और इसके ब्रेकआउट होते ही हम पचास साठ पॉइंट का एस एल, सॉरी बीस तीस पॉइंट का एस एल डालेंगे और वन इस टू आपका कॉल साइड टारगेट हो जाएगा। अगर दोस्तों निफ्टी मैं अभी तक शायद बैंक निफ्टी बोल गया एक बार, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि बैंक निफ्टी के हम एनालिसिस कर रहे थे। निफ्टी अगर दोस्तों सीधा गैप डाउन ओपन होते तो हाई चांस है दोस्तों रिकवरी कर सकते हैं, ये बात आज भी याद रखना। उसके पीछे का रीजन बता देता हूँ। देखिए, क्योंकि निफ्टी के अंदर हर डीप से बाइंग हो रही है, ठीक है, और जब अगर कितना गैप डाउन ओपन होगी, अगर इस किसी रेंज में गैप डाउन ओपन होती सत्रह पाँच सौ की रेंज में तो रिकवरी कर सकती है। करना क्या है, मान लीजिए यहाँ पे ओपन हुई और बुलिश कैंडल बना दी पहली पंद्रह मिनट की, यहाँ पे टाइम स्पेंड किया फिर, या फिर यहाँ से अगर दूसरी कैंडल ब्रेकआउट देती है और हल्का सा प्राइस सेक्शन बनाती जैसे आज बनाया, इस टाइप का एन टाइप का अगर प्राइस सेक्शन बनता है, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन इस टू आपका टारगेट हो जाएगा। पहला टारगेट आपका सत्रह हज़ार छः सौ पचास का रहने वाला है। लेकिन अगर गैप डाउन ओपन हुई, ये लेवल मार्क कर लीजिए, गैप डाउन ओपन हुई, गैप डाउन ओपन होने के बाद पंद्रह सत्रह हज़ार पाँच सौ के लेवल को नीचे की साइड ब्रेक किया, प्राइस सेक्शन बनाया या फिर टाइम स्पेंड करके ब्रेक डाउन दिया है, ऐसी नेगेटिव कैंडल बनी और दूसरी कैंडल उसके नीचे निकल गई प्राइस सेक्शन बना के, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालेंगे, चालीस पॉइंट का एसएल डाल सकते हो और वन इस टू टू आपका टारगेट हो जाएगा। सबसे बड़ा मोमेंटम आपको निफ्टी में ये जब लेवल ब्रेक करेगी निफ्टी सत्रह हज़ार सात चार सौ अस्सी का, तो सीधे आपको सत्रह हज़ार तीन सौ तीस के लेवल देखने को निफ्टी में मिल सकते हैं। तो अगर ये लेवल ब्रेक होता है प्राइस सेक्शन बना के या फिर टाइम स्पेंड करके ब्रेकडाउन देती है, तो बीस तीस पॉइंट का एसएल डाल के वन इस टू टू आपका टारगेट हो जाएगा, हम पुट साइड बैठ जाएंगे। एक चीज़ दोस्तों कल एक्सपायरी वाले दिन याद रखना, इंतजार जरूर करना, आपको मोमेंटम जरूर मिलेगा मार्केट में, कल हाई चांस है मोमेंटम मिलने के, लेकिन उस मोमेंटम को कैप्चर करने के लिए इंतजार जरूर करना, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या होते हैं, गैप डाउन ओपन हुई, गैप डाउन ओपन होने के बाद वो शॉर्ट मार देते हैं। अब दिक्कत क्या होती है कि मार्केट तुरंत बुलिश कैंडल बना के और पॉजिटिव हो जाती है। कल की मार्केट को देख के हर यूट्यूबर पहले की तरह यही बोल रहा था कि एस जी एक्स निफ्टी डेढ़ सौ पॉइंट डाउन है, मार्केट गिर गई, अब अब मौका मिला है, अब निफ्टी गई, अब अरे भाई नहीं जा रही है। आप एक चीज़ नोटिस किया आपने, जब भी ग्लोबल मार्केट की वजह से अपनी मार्केट गैप डाउन ओपन होती है रिकवरी करती है, गैप डाउन ओपन होती है रिकवरी करती है, गैप डाउन ओपन होती है रिकवरी करती है, गैप ओपन हुई नीचे आई फिर से रिकवरी की, आज फिर गैप डाउन ओपन हुई फिर से रिकवरी की। एक चीज आप याद रखिए दोस्तों, जो बायर है वो डिपेंड कर डिफेंड कर रहे हैं मार्केट को और बायर हर डीप पे बाइंग कर रहे हैं, इस वजह से मार्केट रिकवरी कर रही है। तो इतना जल्दी से नीचे जाने नहीं देंगे, जब तक इस लेवल के नीचे सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी के नीचे नहीं चली जाती तब तक आप एग्रेसिव शॉर्ट नहीं करोगे, ये चीज़ आप याद रखना। अगर इसके नीचे जाती है तो ही आप क्वांटिटी ऐड करके एग्रेसिव शॉर्ट कर सकते हो। ये दोस्तों निफ्टी और बैंक निफ्टी के मैंने लेवल बताए हैं आपको सीखने के पर्पज से, इनको मार्क कर लेना अपने चार्ट के अंदर और आपको कल एक अच्छा ट्रेड देखने को मिल सकता है। एक ट्रेंड लाइन भी दोस्तों निकल के आ रही है, ये ट्रेंड लाइन भी आप मार्क कर सकते हो निफ्टी के अंदर। जब ये ब्रेक होती है तो आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। और ये ब्रेक कब होगी, सत्रह हज़ार, वहीं सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास या फिर यहाँ पे आने के बाद सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास के नीचे ही ये ब्रेकडाउन होगी, तो आप यहाँ पे आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। आपको एक ट्रेंगल पैटर्न भी देखने को मिल रहा होगा, ऊपर की साइड आपको अच्छा मोमेंटम अगर देख चा, देखना चाहते हो तो सत्रह सात सौ के ऊपर ही मिलेगा, लेकिन आप सत्रह हज़ार छः सौ पचास के ऊपर भी पचास साठ पॉइंट के टारगेट के लिए प्लान कर सकते हो। सत्रह हज़ार सात सौ तक निफ़्टी जा सकती है। अगर जो मैंने आपको लेवल बताया उससे ऊपर निकलती है तो निफ़्टी कौन सा लेवल है, ये वाला लेवल है 17,640 का, 50 के ऊपर निकल के अगर प्राइस एक्शन बनाती है तो। तो निफ़्टी में थोड़ा सा स्पेस कम दिख रहा है, बैंक निफ़्टी में आपको एक स्पेस दिख रहा है, तो आप क्योंकि बॉक्स बनाया है निफ़्टी ने और एक अच्छा लेवल आपको बैंक निफ़्टी में देखने को मिल सकता है, पुट साइड भी और कॉल साइड भी। जैसे ही ब्रेकआउट ब्रेकडाउन होगा आप ट्रेड कर सकते हो। वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना। टेलीग्राम पे अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो के नीचे जो लाल में सब्सक्राइब बटन उस चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं खाली एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ, हर हफ्ते या दूसरे तीसरे दिन या पांचवें दिन आपके लिए एक बेस्ट स्ट्रेटजी लेके आता हूँ निफ़्टी, बैंक निफ़्टी या स्टॉक के ऊपर, जो कि आपको काफ़ी पसंद भी आती है और बहुत सारे लोग उससे प्रॉफिट भी बना रहे हैं। और इसी वजह से दोस्तों इतनी जल्दी हमारे इतने सब्सक्राइबर हो गए, क्योंकि लोग बहुत अच्छे से प्यार करते हैं और बहुत बढ़िया सपोर्ट मुझको दे के रखते हैं और ये आप सबसे मैं आभारी हूँ दोस्तों, मैं आप सबका। तो thank you भाई, आपने अभी तक वीडियो देखा। मिलते हैं दोस्तों कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।